लिखना ही पड़ता है सूर्य सर, आदमियों को साधु बनाने के लिए लड़कियों को शैतान बनाना ही पड़ता है।
सत्तर और अस्सी के दशक की एक रौबदार महिला जिनका नाम सुनते ही फिल्म इंडस्ट्री का बड़े से बड़ा स्टार कांप जाता था।
इस वक्त मेरे हाथ में वो तस्वीर है जिसमें आप पिस्तौल लिए मिस्टर डिमेलो पर गोली चलाते हुए साफ नजर आ रहे हैं।
<laughs> सिर्फ तस्वीर से कुछ नहीं होता एडिटर शोभा।
एक वक्त में इनका खौफ ऐसा था कि जिस स्टार या स्टूडियो के पास ये भटकती दिखती, वहां चाय वाले से लेकर उस स्टूडियो का पूरा क्रू उस रात चैन से सो नहीं पाता था।
वो जो ब्यूटी फोटो स्टूडियो को काम दिया था वो हुआ कि नहीं?
ओह, वो हो रहा है मैडम।
हो रहा है? क्या हो रहा है?
एक गॉसिप कॉलमिस्ट जिनके नाम में तो देवी था, लेकिन इनकी कलम में जहर था, जो कभी भी किसी स्टार के बारे में ऐसा लिख देता कि उससे सब घबराते थे।
नायला कौन?
सबसे बड़ी फिल्म क्रिटिक और गॉसिप क्वीन। वो जब लिखती है तो सब बड़े गौर से पढ़ते हैं।
क्या आपको पता है कि इनकी पहुंच राजेश खन्ना के बेडरूम तक मानी जाती थी और इन्होंने खुद भी ये बात मानी थी।
ओ मेरे दिल के चैन।
क्या आप मानेंगे कि ये आई तो थी फिल्म इंडस्ट्री में एक्ट्रेस बनने, पर एक स्टार अभिनेत्री के तंज के कारण इन्होंने फिल्म इंडस्ट्री से ऐसा बदला लिया कि अपनी कलम से कई फिल्मी दिग्गजों का करियर बर्बाद कर दिया।
हुए हम जिनके लिए बर्बाद वो हमको चाहे कर।
और क्या आप यकीन करेंगे कि इन्होंने हेमा मालिनी को बासी इडली, अनिल कपूर को जेब कतरा और दिलीप कुमार को मोस्ट ओवररेटेड एक्टर जैसे तमगे दे दिए थे।
जालिम के थोबड़े पर तुमने इंसाफ का एक जन्नाटेदार थप्पड़ देखा है।
तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे फिल्म इंडस्ट्री की उस जर्नलिस्ट की जिन्होंने फिल्मी न्यूज को सनसनीखेज बनाना शुरू किया। इन्होंने फिल्मी स्टार्स के बारे में एक से बढ़कर एक खुलासे किए जिनसे कई बार तो इंडस्ट्री हिल गई। तो क्यों गॉसिप कॉलमिस्ट को चुप कराने में दिलीप कुमार के पसीने छूट गए और क्यों धर्मेंद्र इन्हें पीटने के लिए मुंबई की सड़कों पर दौड़ पड़े थे? बताएंगे और भी बहुत कुछ, आप बने रहिए हमारे साथ।
क्या कहें उसके बारे में? अनप्रिडिक्टेबल। हम जर्नलिस्ट को लेबल दिए बिना चैन नहीं आता, इसीलिए अलग अलग नाम दे देते हैं। इम्पल्सिव, वनरेबल, ड्रामा क्वीन।
वो रसूखदार महिला जिन्होंने खुलेआम कहा था कि हाँ, मैं बॉलीवुड के पहले superstar के साथ हूं। दरअसल ये महिला गुजरे जमाने में फिल्मी दुनिया के लिए एक ऐसा नाम बन चुकी थी जिनसे इंडस्ट्री चिढ़ती भी थी, डरती भी थी और शायद नफरत भी करती थी, लेकिन कोई भी इन्हें खारिज नहीं कर सकता था और किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी कि इन्हें इग्नोर कर सके।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shweta Jaya और आप देख रहे हैं WoPuraneDin. दोस्तों, आज हम अपने इस शो में बात कर रहे हैं फिल्मी दुनिया की सबसे फेमस जर्नलिस्ट devyani chaubal की, जो इंडस्ट्री में एक टेरर की तरह देखी जाती थी। स्टार्स के साथ साथ डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और क्रू मेंबर्स भी इनके नाम से घबराते थे कि पता नहीं अगले दिन अखबारों में जो होने वाला है उससे किस एक्टर या एक्ट्रेस का पारा सातवें आसमान पर पहुंच जाएगा, या हो सकता है कि अगले दिन की शूटिंग ही कैंसिल करनी पड़े और फिर नुकसान सबको झेलना पड़े। तो हम इन सभी किस्सों की बात करें उससे पहले चलिए जानते हैं कि कौन थी devyani chaubal। devyani chaubal का जन्म साल 1942 में मुंबई में हुआ था। इनकी फैमिली उस समय की एक रिच और रसूखदार फैमिली मानी जाती थी। इनके पिता एक फेमस बैरिस्टर थे और साथ ही इनकी फैमिली के कई लोग पुलिस विभाग में ऊंची पोस्ट पर तैनात थे। शुरुआत में देवयानी फिल्म इंडस्ट्री में एक्ट्रेस बनने के लिए आई थीं, लेकिन जब एक बार मीना कुमारी जी से इनकी मुलाकात हुई तो उन्होंने इनसे कहा कि तुम कभी शॉर्ट स्कर्ट मत पहनना, तुम्हारे पैर बहुत ज्यादा लंबे हैं। मीना कुमारी जी की ये बात devyani chaubal को इतनी चुभ गई कि तभी से फिल्म इंडस्ट्री को लेकर इनके मन में एक टीस बैठ गई। इसके बाद इन्होंने एक्ट्रेस बनने का ख्वाब त्याग दिया और जर्नलिज्म की पढ़ाई शुरू कर दी और अपनी पहली जॉब स्क्रीन मैगजीन में as a junior reporter join की। ये सेवेंटीज में फिल्म इंडस्ट्री की पॉपुलर मैगजीन में से एक थी, लेकिन यहाँ पर देवयानी की जॉब महज तीन दिन तक ही टिक सकी क्योंकि इनके नखरे बहुत ज्यादा थे, तो इन्हें वहां से निकाल दिया गया। इसके बाद इन्होंने फिल्मी गलियारों की famous magazine Star and Style को ज्वाइन किया। पहले तो इन्होंने यहाँ एक जूनियर के पद पर काम किया, लेकिन फिर धीरे-धीरे इनके कॉलम्स पॉपुलर होने लगे। फ्रैंकली स्पीकिंग नाम का इनका एक कॉलम जबरदस्त पॉपुलर हुआ। इसमें ये गॉसिप लिखा करती थी और ये गॉसिप सेलिब्रिटी की पर्सनल लाइफ को लेकर हुआ करते थे। इसका नाम जरूर गॉसिप था, मगर इनकी न्यूज काफी ऑथेंटिक होती थी और साथ ही इनके सोर्स भी बहुत ऑथेंटिक माने जाते थे, जिन्हें काटना मुश्किल होता था, क्योंकि देवयानी इन खबरों के लिए स्टार्स के करीबियों और उनके भी करीबी लोगों के टच में रहा करती थीं और इन सब से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के साथ अपने कॉलम में उन्हें सजाकर लिखती थीं। सेलिब्रिटीज देवयानी से परेशान होने लगे कि उनकी पर्सनल बातें इनको कैसे पता चल जाती हैं। इस तरह से सेलिब्रिटीज पर पर्सनल अटैक अभी तक किसी और पत्रकार ने नहीं किया था, जो कि अब आए दिन हो रहा था।
इसी दौरान देवयानी, जो कि दिलीप कुमार की बहुत बड़ी फैन थीं, उनसे अच्छे रिलेशन बनाने की कोशिश कर रही थीं, लेकिन दिलीप कुमार ने इन्हें भाव नहीं दिया और एक बार भी मुलाकात नहीं की। इस बात से देवयानी इतनी चिढ़ गईं कि अगले कई दिनों तक ये अपने कॉलम में दिलीप कुमार के खिलाफ ही लिखती रहीं। ये वो समय था जब दिलीप कुमार साहब का आसमा नाम की एक लड़की से अफेयर चल रहा था और तब देवयानी ने इनके इस रिलेशन पर अपने कॉलम में काफी मसालेदार खबर लिख डाली। तो दिलीप कुमार भी भड़क गए और देवयानी के खिलाफ एक नेगेटिव कैंपेन चलवाना शुरू कर दिया। दिलीप कुमार ने इंडस्ट्री के अपने कई साथी कलाकारों को भी कह दिया कि इनका बायकॉट करो। जानकारों के मुताबिक लेकिन वो ऐसा कर नहीं पाए और देवयानी की कलम इनके खिलाफ चलती रही और परेशान होकर दिलीप कुमार को अपनी बड़ी पावर इस्तेमाल करनी पड़ी और किसी पावरफुल पॉलिटिकल पर्सनालिटी से कहलवाकर देवयानी को चुप करवाना पड़ा, क्योंकि ये तो बस पोल ही खोले जा रही थी। देवयानी के बारे में कहा जाता था कि इन्हें किसी भी बात का डर नहीं था। ये काफी फ्रैंकली और बोल्डली लिखा करती थीं। सेलिब्रिटीज की पर्सनल लाइफ के बारे में ये वो सब बता देती थी जो कई बार उनकी अपनी फैमिली को भी पता नहीं होता था। जानकार बताते हैं कि इनकी खबरें इतनी बोल्ड इसलिए होती थीं क्योंकि इन्हें जॉब जाने का डर नहीं था, क्योंकि ये एक रसूखदार फैमिली से ताल्लुक रखती थीं और अगर कोई लीगल मैटर भी हो जाता तो इनकी बैरिस्टर फैमिली उसे टैकल कर लेती थी। तो साथ ही इन्हें कानून का दांव पेच भी अच्छी तरह से पता था, इसलिए ये बेखौफ होकर कॉलम लिखा करती थीं। देवयानी राजेश खन्ना की बहुत बड़ी फैन थीं और उन्हें superstar कहकर पहली बार इन्होंने ही बुलाया था और यहीं से सारे लोग उन्हें superstar शब्द से ही बुलाने लगे। राजेश खन्ना भी इन्हें बहुत पसंद करते थे और कहा जाता है कि इनकी पहुंच राजेश खन्ना के बेडरूम तक थी। ये कभी भी बिना पूछे उनके बेडरूम तक जा सकती थीं। इनकी करीबी का अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि जब राजेश खन्ना डिम्पल से शादी करने जा रहे थे तब उन्हें सेहरा देवयानी ने खुद पहनाया था। और तो और राजेश खन्ना ने अपनी शादी की खबर सबसे पहले देवयानी को ही दी थी और देवयानी ने ही ये न्यूज़ सबसे पहले अपनी कॉलम में छापी थी। अब राजेश खन्ना डरते थे या इनसे लगाव रखते थे, ये तो कहना मुश्किल है। हालांकि आगे चलकर देवयानी ने अपने एक इंटरव्यू में ये भी खुलासा किया था कि फिल्म इंडस्ट्री के एकमात्र superstar जिसके साथ मैं हूं वो राजेश खन्ना हैं। इनके कॉलम में स्टार्स की रेपुटेशन तार तार होती थी, लेकिन फिर भी वो इन्हें पढ़ा करते थे और उन्हीं लोगों ने इन्हें काफी पॉपुलर बना दिया था। इन्होंने एक बार बॉलीवुड के शोमैन कहे जाने वाले राज कपूर के बारे में इतना खतरनाक लिखा कि पढ़ने वालों के होश उड़ गए।
उस आर्टिकल का हिंदी अनुवाद कर उसके कुछ अंश हम आपको बताते हैं। कॉलम में लिखा था कि राज कपूर की प्रमुख अभिनेत्रियों के लिए दो चीजें जरूरी हैं। उनके पास बड़े होने चाहिए और उन्हें राज कपूर से प्यार होना चाहिए। कपूर पहले से ही शादीशुदा थे जब उन्होंने अपनी पहली फिल्म आग तीन प्रमुख महिलाओं कामिनी कौशल, निगार सुल्ताना और नरगिस के साथ बनाई थी। आग के जुनून और आग की लपटों में कपूर ने नरगिस को अपनी बाहों में समेट लिया और आर के बैनर पर उसे ऊंचा उठा दिया। नरगिस ने सुनील दत्त से शादी की, फिल्में छोड़ दी और फिर कभी कपूर से बात नहीं की। आज वो उसे भयानक आदमी कहना पसंद करती हैं। वास्तव में उनकी सभी प्रमुख महिलाएं नरगिस, पद्मिनी, वैजयंती माला, सिम्मी, डिम्पल कपाड़िया और जीनत अमान अंग्रेजी बोलती हैं और उन्हें लुभाती हैं। रूढ़िवादी, शुद्धतावादी, शाकाहारी और अति आत्मविश्वासी वैजयंती माला को राज कपूर ने अपने पैरों से कुचल दिया। वैजयंती माला के साथ राज कपूर का प्रेम प्रसंग राज नरगिस प्रेम कहानी की रीमेक लग रही थी। वैजयंती माला जो अयंगर ब्राह्मण थीं, राज कपूर के लिए विस्की और मसाला मुर्गी खाने पीने लगी। ये रीमेक इतना रियल लग रहा था कि नरगिस और पद्मिनी को एक अहानिकर गाय के रूप में छोड़ चुकी कृष्णा कपूर ने राज कपूर को छोड़ दिया और वैजयंती माला की वजह से होटलों और अस्पतालों में शरण ली। एक किस्सा ये भी काफी फेमस है कि जब शादीशुदा धर्मेंद्र का affair dream girl Hema Malini से चल रहा था तो देवयानी को इनके अफेयर्स की सारी खबरें अंदर से मिलती थीं, क्योंकि इनके लिंक्स बहुत कमाल के थे। ऐसे में इन्होंने इन दोनों के बारे में बहुत कुछ छापना शुरू कर दिया और जब दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे थे तब इन्होंने लिखा था कि किस तरह से धर्मेंद्र अपनी को एक्ट्रेस को अपनी सर्विस देते हैं और शाम को अपनी वाइफ के पास घर लौट जाते हैं। और इन्होंने अपने इसी कॉलम में हेमा को बासी इडली तक कहकर बुलाया था। धर्मेंद्र को ये बात पता चल चुकी थी कि देवयानी इनके बारे में बहुत ज्यादा लिख रही हैं और हमेशा जब भी इनको लेकर कोई भी खबर छपती थी तो पता चलता था कि देवयानी ने ही ये खबर लिखी है। धर्मेंद्र के अंदर इनको लेकर गुस्सा भर रहा था और इसी दौरान इन्होंने हेमा मालिनी से गुपचुप शादी रचा ली। जानकारों के अनुसार उन्होंने इस शादी को छुपाकर रखा था, लेकिन देवयानी को इस शादी की खबर लग गई और इस खबर के सोर्स बहुत स्ट्रांग थे, तो देवयानी ने इस बात को सबके सामने खोल दिया कि धर्मेंद्र ने पहली बीवी के होते हुए इस्लाम धर्म अपनाकर हेमा मालिनी से दूसरी शादी कर ली है। इस बात के छपते ही धर्मेंद्र अपने आप को रोक नहीं पाए और बाढ़ पीड़ितों के लिए हो रही एक रैली के दौरान धर्मेंद्र ने देवयानी को देखते ही उन्हें दौड़ा लिया। सब तमाशा देखते रह गए। ये महालक्ष्मी रेस कोर्स की बात है, जहां धर्मेंद्र इन्हें देखकर इनके पीछे इन्हें पीटने के लिए भागे थे।
बताते हैं कि फिर देवयानी वहां से भागकर एक लेडीज बाथरूम में जाकर छिप गई थीं। हालांकि देवयानी के जानने वाले कृष्णा नाम के एक और जर्नलिस्ट थे जिनको धर्मेंद्र ने तब पीट दिया था और तब पुलिस केस भी हुआ था। इस इंसिडेंट के बाद भी देवयानी ने धर्मेंद्र के अगेंस्ट लिखना बंद नहीं किया। ऐसे ही जब अनिल कपूर ने बॉलीवुड में शुरुआत की थी और उन्हें देखकर देवयानी ने अपने कॉलम में लिखा था कि ये नया हीरो तो ऐसा लगता है जैसे कि कोई जेब कतरा हो, तो लोग हैरान रह गए थे। देवयानी के कॉलम्स की पॉपुलैरिटी का आलम ये था कि दूसरी मैगजीन्स ने भी इस तरह के कॉलम्स की शुरुआत कर दी और वो भी स्टार्स की पर्सनल लाइफ के बारे में लिखने लगे और फिल्म इंडस्ट्री की न्यूज को सनसनीखेज बनाने लगे। यहाँ आपको बता दें कि जब भी किसी बात को सनसनीखेज बनाकर पेश किया जाता है तो उसे येलो जर्नलिज्म कहा जाता है और कहते हैं कि फिल्म इंडस्ट्री में इसकी शुरुआत देवयानी ने ही की थी। ये इंडस्ट्री में स्टार्स से सीधे-सीधे पंगा लेती थीं और फिर भी कोई स्टार इन्हें चुप नहीं करा पाता था। हाँ, ये आज के फिल्म जर्नलिस्ट की तरह उन्हें ग्लोरीफाई करने का काम नहीं करती थीं। और बात करें फिल्मी पार्टियों की तो तकरीबन इनको हर पार्टी का इनविटेशन आता था क्योंकि इनके लिंक्स सबसे अच्छे थे। जानकार बताते हैं कि इनका एक अलग स्टाइल था और इन पार्टीज में ये एंट्री गेट के पास ही अपनी ड्रिंक्स के साथ बैठा करती थीं। जो स्टार इनसे हाथ मिलाता था ये उनको बख्श देती थीं और किसी सेलिब्रिटी ने अगर इनसे हाथ नहीं मिलाया या इन्हें हेलो नहीं बोला तो इनके नेक्स्ट कॉलम में वही निशाने पर होता था और इनकी कॉलम से उसके लिए जहर निकलने लगता था। इन्होंने अपने एक इंटरव्यू में एक सनसनीखेज खुलासा और किया था कि राज कपूर साहब ने एक बार नशे की हालत में इनसे कहा था कि तुम मुझे अपना दिखाओ। इस इंटरव्यू ने भी काफी सुर्खियां बटोरी थीं। साल 1985 में इनको लेकर एक चिंताजनक खबर आई जब इन्हें पैरालिटिक अटैक पड़ा और अब ये उठ नहीं सकती थीं। ये व्हील चेयर पर थीं, अब ये ना लिख सकती थीं ना ही ऑफिस जा सकती थीं। लेकिन देवयानी ने व्हील चेयर पर होने के बावजूद भी अपना काम बंद नहीं किया और अपने दो असिस्टेंट रख लिए। ये बोलती थीं और वो लिखते थे। ये इन परिस्थितियों में अंधेरी के लोखंडवाला में बिल्कुल अकेली रहती थीं, लेकिन फिल्म इंडस्ट्री के कई स्टार्स थे जिन्होंने इनकी मदद की। उनमें से एक सुनील दत्त साहब भी थे जो कि इन्हें फ्रूट्स पहुंचाते थे और इनकी फाइनेंशियली भी मदद की थी। लेकिन इतना सब होने के बाद भी इन्होंने इन स्टार्स के बारे में अपने कॉलम में लिखना बंद नहीं किया। साल 1995 में devyani chaubal ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। तब इंडस्ट्री के गिने चुने 10-12 लोग ही इनके फ्यूनरल में शामिल हुए थे।
ये आज इस दुनिया में भले ही ना हो, लेकिन जो स्टाइल दुनिया को सिखा कर गईं वो आज भी कायम है। इंग्लिश न्यूज़ में हिंदी वर्ड्स का इस्तेमाल करना आज भी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का एक स्टाइल है और फिल्मों में जब भी किसी फिल्म जर्नलिस्ट को दिखाना होता है तो सबसे पहले छवि देवयानी की ही आती है। अगर हम बात करें डर्टी पिक्चर फिल्म की, जिसमें विद्या बालन लीड एक्ट्रेस के तौर पर थीं, तो इस फिल्म में जो अंजू महेंद्रू का किरदार था वो देवयानी से ही इंस्पायर्ड था। आज की हमारी कहानी किसी अभिनेता या अभिनेत्री की नहीं थी, मगर जिसने फिल्म इंडस्ट्री की नाक में दम कर रखा था उसके बारे में थी। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो हमें comment करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही एक्सक्लूसिव स्टोरीज के लिए आप हमारे दूसरे चैनल Shweta Jaya Filmy Baatien को भी देख सकते हैं और हमें thanks button के जरिए भी सपोर्ट कर सकते हैं, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता रहे। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।